कोशिन नदी में तेजधार में बह गया इवक, 30 गंटे बाद भी नहीं मिला शोग बेलदोर थाना शित्र के बलेठा गाउं के नोटोलिया में सुमवार को सुबद 10 बजे बगल के कोशिन नदी के तेजधार में एक इवक बह गया उक्त किशोर कोसी नदी के किनारे सौच करने के लिए गया था उसी दरान पैर से सल गया जिसकारण उक्त किशोर की मौत हो जाने की जैनकारी मिल रही है हमारे खंगडिया शंबाजदाता असुमलेस कुमार आदो ने बताया कि जिलापता अधिकारे डाक्टर आलोक रंजन खोस के दिसा निर्देश पर बेलदोर शियोर शो की खोजबीन में लगे हुए हैं वह सानी ग्रामिड रविंद्र आदो ने हमारी शंबाजदाता असुमलेस कुमार को बताया कि बिल दोर्थ हनाचेट के बलेठा पंचाथ अंतरगद वार नमबर साथ नवटोलिया आउनिमासी राजे साह के 17 वर्सी पुत्र रोशन कुमार अपने घर के पश्रिम कोसी नद अब भीत गया है इस पर आपका क्या कहना है इसके बाद हमने अंचल से लेके जिला परसाशन को अवगत करोने का कौम किया बार-बार मोबाईल करने के बाद एस दी आरेफ की टीम दो बज़े आई दो बज़े सो बज़े चार घंटा इन्होंने अपना कौम किया लेकिन लास की बरामदी नहीं हो सकी हम लोगों का यह था कि यह तीम यहीं रहे और सबेरे मोने पुछ बज़े से लोग अपना कौम क चले गए और फिर आज बहुत करक मोबाईल और और आप लोगों के सही ओक्सी फिर तीम आई तो अभी वह बारुन में अटकी बोटत का हुआ है उसमें चारों स्द्र के मेंबर गये हैं बैकि यहीं है किनारे पर कुछ पता चला सब का सब का भी तक कोई पता नहीं चला है ह हम लोग अपना असतर सी एक नाव भी भी घजे है और मोबाई से कंसार्टन लेकिन वो जिला परसाथास क्या मंग करते हैं? जिला परसाथास से मंग करते हैं कि लास बरहमदी हो और हर हाल में निशा है गरीब परिवार को जो सरकारी सहता मिलता है वह मिल आपका परिचे है? मेरा नम रविनर यादव, कराम पचात